नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel examorientedyt में। तो आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं LLB के सिक्स सेमेस्टर का principles of taxation law. तो ये पेपर आप देखें किस प्रकार से आता है, इसमें किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इस पेपर में टोटल दस क्वेश्चन होते हैं, जिसमें से आपको पाँच कंपलसरी करने होते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन इस प्रकार है कि कराधान विधि की उत्पत्ति का वर्णन कीजिए, कराधान हमारे समाज के लिए क्यों आवश्यक है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन इंग्लिश वाले आप देख सकते हैं ऊपर, और हिंदी वालों के लिए मैं पढ़ के बता रहा हूँ। कर और शुल्क में अंतर बताइए, क्या समवर्ती सूची के अंतर्गत कर लगाया जा सकता है। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, आयकर अधिनियम की धारा दस के अंतर्गत कुछ आय पूर्ण रूप से और कुछ आंशिक रूप से मुक्त होती हैं, ऐसी आयों का उल्लेख कीजिए। चौथा, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो ये अगला प्रश्न है, पूंजी लाभ की व्याख्या कीजिए, यह कितने प्रकार की होती है तथा इसकी गणना किस किस प्रकार की जाती है। ठीक है, पांचवें प्रश्न की ओर चलते हैं। तो पांचवा प्रश्न है कि भवन संपत्ति से आय से आप क्या समझते हैं, इस आयोग के शीर्षकों से क्या कटौतियाँ स्वीकृत हैं, वर्णन कीजिए। छठवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वेतन से आय के अंतर्गत कौन-कौन सी आय सम्मिलित हैं, इन आयों के शीर्षक से कौन सी कटौतियों का प्रावधान है। सातवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रत्यक्ष कर एवं अप्रत्यक्ष कर क्या है, इसके बीच अंतर का वर्णन कीजिए। आठवें प्रश्न की ओर चलते हैं। केंद्र एवं राज्यों के मध्य कर राजस्व के बंटवारे की क्या प्रक्रिया है, इसका उल्लेख कीजिए। नौवें प्रश्न की ओर चलते हैं। कर वंचना एवं कर प्रवंचना दोनों ही कराधान विधि में अवैधानिक मानी जाती है, इसकी व्याख्या कीजिए। दसवां प्रश्न है, दसवें प्रश्न में भी आपको छूट दी गई है, जिसमें से आपको सिर्फ दो पर टिप्पणी करनी है। काला धन, वार्षिक लाभ, कर निर्धारण वर्ष और गत वर्ष, तो इसमें से आपको दो करने हैं। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी और आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बाकी LLB के जितने भी एग्ज़ाम क्वेश्चन पेपर हैं वो सारे मैंने प्लेलिस्ट में डाल रखे हैं, तो आप जाकर देख सकते हैं। धन्यवाद।